Hello friends, welcome to my YouTube channel Mission Gk Study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ 18 December 2020 के Current Affair, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे नई वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, कौन सा संगठन बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार को लॉन्च करेगा? तो ये लॉन्च करेगा यूनेस्को। अब हम लोग यूनेस्को के बारे में इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। यूनेस्को बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को लॉन्च करेगा और यूनेस्को ने रचनात्मक अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शुरू किया है। शेख मुजीबुर रहमान को बांग्लादेश के पिता के रूप में भी जाना जाता है और इस पुरस्कार के तहत पचास हज़ार डॉलर की राशि है। Next question, Abu Dhabi Grand Prix 2020 का खिताब किसने जीता है? तो अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2020 का खिताब ये जीता है मैक्स वेरस्टैपेन ने। तो बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। अब इन लोगों के बारे में हम लोग इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। ग्रैंड प्रिक्स एक तरह की एफ आई कार रेस है। मैक्स वेरस्टैपेन रेड बुल के ड्राइवर है और बेल्जियम देश के रहने वाले हैं। इनमें से टॉप थ्री देश के जो नाम है, मैक्सवेल वेरस्टैपेन है जो कि रेड बुल बेल्जियम से है, और सेकंड नंबर पे वाल्टेरी बोटास है जो कि मर्सिडीज फिनलैंड से हैं, और थर्ड नंबर पे लुइस हैमिल्टन जो कि मर्सिडीज ग्रेट ब्रिटेन से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस ये मनाया जाता है 14 December को। तो बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। अब इसके बारे में इम्पोर्टेंट पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य लोगों को ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन के प्रति जागरूक करना और ऊर्जा संरक्षण के लिए ऊर्जा की खपत को कम करना और कम से कम ऊर्जा का उपयोग करने के लिए प्रेरित करना है। Next question, social entrepreneur of the year 2020 का से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है अशरफ पटेल को। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो इनके बारे में हम लोग इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। Social entrepreneur of the year award उन उद्यमियों की पहचान कराता है जो भारत की सामाजिक समस्याओं को हल करने के लिए अभिनव, टिकाऊ और स्केलेबल समाधान को लागू करते हैं। और अशरफ पटेल को भारत में सामाजिक नवाचार को बढ़ावा देने के लिए एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2020 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद हमले की उन्नीसवीं बरसी पर द शौर्य अनबाउंड पुस्तक लॉन्च हुई है। यह पुस्तक किसने लिखी है? तो यह पुस्तक लिखी है नीतू और बी एम दिनाकरन ने। तो सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा, उपयुक्त दोनों। तो इन पुस्तक के बारे में हम लोग इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। तेरह दिसंबर 2020 को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने भारतीय संसद पर हमले की उन्नीसवीं वर्षगांठ के अवसर पर इस पुस्तक का विमोचन किया है और इस पुस्तक के अंग्रेजी संस्करण का शीर्षक द शौर्य अनबाउंड है और हिंदी संस्करण समुंदर समावे बूंद में है। Next question, Bloomberg New Energy Finance 2020 climate scope सर्वेक्षण रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो ये जो शीर्ष पर रहा है वो चिली देश है। तो इनमें से टॉप थ्री जो देश है वो कौन कौन से हैं? इनमें से फर्स्ट रैंक पे है चिली, सेकंड नंबर पे भारत और थर्ड नंबर पे ब्राज़ील है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवाणे को सऊदी अरब सेना ने गार्ड ऑफ ऑनर सम्मान से सम्मानित किया है। तो सऊदी अरब के सेना प्रमुख कौन है? तो फ्रेंड्स सऊदी अरब के जो सेना प्रमुख है उनका नाम है general Farhad bin Hamid. Next question, वैश्विक घर मूल्य सूचकांक 2020 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो ये जो देश शीर्ष पर रहा है वो तुर्की है। तो ए ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। अब इनके बारे में हम लोग इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। किसी भी देश की आवासीय परिसंपत्तियों की कीमतों के आधार पर यह रैंकिंग की जाती है। इनमें से फर्स्ट रैंक पर जो है टॉप थ्री देशों में फर्स्ट रैंक पे जो है वो तुर्की है, सेकंड पे न्यूजीलैंड और थर्ड नंबर पे लग्जमबर्ग है। और इनमें जो भारत की जो रैंकिंग है वो 54 रैंकिंग है। और इसकी जो जारी करता देश है, जारी करता संस्था है नाइट फ्रैंक संस्था है जो इन रिपोर्ट को जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने खाद बनाने की मशीन भूसिरी और मृदा परीक्षण उपकरण भूमित्र का अनावरण किया है? तो ये किया है कर्नाटक राज्य ने। तो ए ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। अब यहाँ पे बात हुई है कर्नाटक की, तो कर्नाटक के बारे में इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। कर्नाटक राज्य की राजधानी जो है बेंगलुरु है और इनके मुख्यमंत्री है कर्नाटक के बी एस येदियुरप्पा जो कि बीजेपी पार्टी से है और कर्नाटक के गवर्नर वजुभाई वाला है। और ISRO का जो मुख्यालय है वो भी बेंगलुरु कर्नाटक में ही स्थित है और इसके जो मुख्य न्यायाधीश है वो अभय श्रीनिवास ओका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Time athlete of the year 2020 से किसे सम्मानित किया गया है?
तो Time athlete of the year 2020 से ये सम्मानित किया गया है लेब्रॉन जेम्स को। तो डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। अब इनके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। लेब्रॉन जेम्स अमेरिका के बास्केटबॉल प्लेयर है। लेब्रॉन जेम्स ने अमेरिका में नस्ल भेद के खिलाफ मोर देन ए वोट नाम से एक कैंपेन चलाया था। इस अभियान के मदद से उन्होंने अमेरिका के वोटर्स को नस्ल भेद के खिलाफ एकजुट होने के लिए प्रेरित किया था, जिसके उपलक्ष्य में टाइम पत्रिका ने लेब्रॉन जेम्स को एथलीट ऑफ द ईयर 2020 से सम्मानित किया है और Time of the person year 2020 से जो बाइडेन और कमला हैरिस को सम्मानित किया गया है। Time business of the year 2020 से एरिक युवान को भी सम्मानित किया गया है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।